मैंने पहले भी कहा कि अगर पप्पु यादव अपनी पार्टी को कंविंस करने में काम्याब हो गए कि आप अलाइंस का रहने दीजिए आप जो है उपर चपना बोलते रहिए और मुझे लड़ने दीजिए चुनाब अलाइंस को बरकरार रखी है हमारे नाम पर अलाइंस टूटेगा नहीं इस तरह से प्लैन करके देए और भोलिए कि हमारा आदमी नहीं मान रहा है और ये निसकासन भी नहीं हो आप बयान दीजिए कि पप्पू से नाराज हो गए आला कमार ये कमार ऐसा कुछ चलेगा लेकि अगर ये पपू यादब कन्विन्स करने में काम्याब हो गए कि हमें यहां लड़ने दीजी और कॉंग्रेस भी चाहेगी अंदर खाने की पपू लड़े चुनाब क्योंकि लड़ने से कुछ तो बेस बढ़ेगा कुछ तो बात बनेगी क्योंकि अब वह कॉंग्रेस पार्टी के लेता हैं तो यह मामला तो वह बहुत फस जाएगा आपको लग रहा है कि पूर्णिया का चुनाब फसेगा और पूर्णिया के चुनाव पर पता नहीं कितना पड़ेगा क्योंकि अलाइंस में कॉंग्रेस के पास बहुत आप्सन नहीं है तो लालु जी इसमें टर्म्स को डिक्टेट करेंगे कॉंग्रेस उससे निकल भी नहीं सकती है अलाइंस से मुझे लगता है पूर्णिया के चुनाव भी जरूर असर पड़ेगा कि वहां से फिर एक बार भाजपा जीट जाएगी यह तरह है क्योंकि पूर्णिया की आप देखेंगे तो यह तो प्लैनिंग नहीं कि कॉंग्रेस को तोड़ दे मैं वही कह रहा हूं कि कॉंग्रेस अगर यह सोच समझ के चल रही है और अगर इसमें एडमेंट हो गए लालुयादव तो राजनिती है कुछ भी हो सकता है कि यह ठीकड़ा लालुयादव तोड़ दिया और हम उनको कोई एक फायर ब्रांड लीडर चाहिए और मुझे लगता है कि पपू यादव इसके लिए तयार है कि कॉंग्रेस में राजस्तर के नेता हो जाएंगे वो समय उनका गुजर गया अपनी पार्टी का विलाय किया उन्होंने और नेगोसियेट कर रहा है तो वो कोई फायर ब्रांड नेताव रह नहीं गया आपको कि पपू यादव में कम से कम एक बात तो है जैसे भी हो अपन करता डिलिकेट कारी करता की बैस है उस बहुत नहीं है पहुत बड़ा नहीं है लेकिन सब्सक्रिजा को क्रिटिकल नहीं है वह उतना बड़ा नहीं है कि और गोट तोगन लेगा क्या है कॉंगर्इस को तो कोई नुखसान किया है कि मिलने जा नहीं राएक क्या तो को मिलेगा क्या। जो भी सीट जूदा बौत मिलना लास्टियर पाटी बने रहने के लेकिन लगता है क्योंकि अगर मान लिजे कि कॉंग्रेस ने मुस्लिम वोट बैंक में सेंधमारी कर दी अगर तो मामला पलट सकता है उसकी कोई संभावना नहीं है बिहार में मुस्लिम वोट बैंक में कॉंग्रेस के दुवारा की जाने मुझे लगता है मनिन जी इसको भी देखना पड़ेगा कि राष्ट्री अस्तर पर क्या चल रहा है कौन उसका नेता है जो उनको प्रोटेक्शन दे सकता है और चुकि ये लोगसमा का चुनाब है अगर राष्ट्री अस्तर पर कॉंग्रेस के नेता ये समझाने में काम्याब हो गए कि आप आईए तो बाकी लोग भी हमारे साथ हैं तो हम दो चार सीट एकाद दो सीट हम नि लेकिन योग वो मुस्लिम वोट आजरी के खिलाफ किसी चला जाएगा इसकी सम्भावना बहुत कम है कि अतनी सी बात पहले तारी का नवर खड़े होते थे अभी सुना है कि उस पर भी वैस चल रही है तो उस इलाके में मेरे ख्याल से अगर जैसे मान लिजे कि अगर आर्जेडी का ये तर्क हो कि बेगुसराई सीट आप आप पहले हार चुके हैं कनिया कुमार हार चुके हैं तो यह तो यहां में तो ऐसा नहीं है पुर्णिया में तो एक नया स्ट्रॉंग मजबूत दंदार नेता मिला है कॉंग्रेस पो यह बात माननी चाहिए थी आर्जेडी को नहीं तो हार भी चुके हैं पहले ना पापु यादर कहां कि रहा है पहले वह भी तो हार चुके हैं कि एसा सोड़ी कुमार CPI में थे उस टाइम में कि पंग्ड़लय को में टुरेण टार रिछा क्वार के जिरिया पादरी की के उते हैं कि वह एला में VS झाच़ए नेकındवा।